तुम्हारा मतलब हाँ बिल्कुल वो खिड़की करीब इतनी खुली हुई थी हाँ इतनी ही खुली थी और उसके बाद वहाँ से कोई अन्वेर आ गया और जो कॉमिक बुक देस्क पर थी उसका क्या वो कॉमिक बुक तो पानी में गेतर भीग गई थी क्या भीग गई थी इसका मतलब क्या है नोबिता पता नहीं चा तुम्हें किसी पे शक है? नहीं मुझको तो नहीं है पर ऐसा काम अगर कोई कर सकता है तो वो है नहीं नहीं मैं बेकसूर हूँ मैंने कुछ नहीं किया मैं अपर वाला सुझ्यों को सजा दे रहा है यह सुझ्यों तो मुझे पागली करदेगा ... उसके पास कोई सबूत भी नहीं है मुझे तो इस बात का अपूर ई हमी थी ओपर वाला सुझ्यों को तो सजा दे रहा है उपरवाला सजा दे रहा है, क्या मतलब? उपरवाले ने उसे इसलिए सजा दी, क्योंकि उसने सभी के अलावा सिर्फ मुझे कॉमिक नहीं दी सुन्यों के साथ ऐसा ही होना चाहिए पर क्या तुम्हें लगता है, क्यों उपरवाला इस तरह से कॉमिक बुक के पेज़ेस पर थूप लगाएगा? ज़रा रुको नोबिता मैं घर आ गया ओ नोबिता तुम आ गये, देखो सबसे पहले अपना होमवर्क पूरा कर लेना ठीक है? ओके आज का होमवर्क तो सच मुझ बहुत ही ज्यादा मुश्किल है अजे बाव इसको तो किसी की भी फिक्र नहीं है क्या तुमने कुछ कहा? नहीं कुछ नहीं एक आइडिया है दोरी मौन, बाहर एक दोरा केक तुमारा इंदिजार कर रहा है जा कहा? क्या बगवास है बाहर एक दोरा के एक मेरा इंतजार कैसे कर सकता है नोबिता ने कितना मामुनी सा जूट बोला है हे, नोबिता, सुनो मुझे परिशान मत करो नोबिता मुझे आज कुछ बदला मदला लग रहा है थुड़ा से रहे क्या बस गुखार तो नहीं है इसका तो परस से लामन है बस बहुत हो चुगा चलो अब कम से कम दस लीटर खून निकालती है अगर सब कुछ गलत हुआ तो इतनी तेजी से होमवग करने का कोई फाइदा नहीं होगा आज का होमवग तो सच मुछ बहुत आसान है बस उने वाला है पूरा हो गया सारी जवाब बिलकुल सही है ओ हेलो लूबिता मैंने आज केग बनाया है क्या तुम आओगे क्या कहा शिजूका तुमने केग बनाया है दोरी मॉन को भी बलाया है ठीक है हम अभी वह आएंगे ओके बाई शिजूका अब क्या दोरी मॉन शिजूका के घर में डोरा के खाने का कॉमपटिशन चल रहा है वाव मज़ा आ गया मैं चाता था कि डोरी मॉन जल्दी से शिजूका के घर चला जाए मेरे ख्याल से उस ग्याज़िट का अब घर आने का वक्त हो गया है अब मैं जाओंगा शिजूका के घर केग खाने के लिए मज़ा आएगा क्या मतलब यहां डोरा केक्स खाने का कोई कॉमपटिशन नहीं हो रहा हे जरा सुनो नोबिता हे जियान नोबिता मैं और सुनियो दोनों बेसबॉल खेलने जा रहे हैं जाओ खेलो असल में क्या था कि हमें तुम्हारी थोड़ी सी मदद चाहिए थी मैं तुम्हारे लिए बॉल पकड़कर नहीं लाने वाला नहीं ये काम उसे भी अच्छा है आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैं चाहता हूँ कि जब मैं और सुनियो मैदान में बेसबॉल खेलने जाए तब तुम मेरी दुकान संभालो ठीक है समझ गए लो पिता मुझे शिजूका की घर जागर के इक काना है मैं सच कह रहा हूँ, मुझे जिन्दगी में कभी इतना डर नहीं लगा जब मैं अपना होमबग पूरा कर रहा था तब अचानक कहीं से एक आँख और एक मुझ? हाँ शिजूका, मुझ मेरी किताब के पेजिस पलटता रहा और वो आँखे मेरे नोट्स को घूरती रही, इससे मेरे सारे नोट्स भीग गए थे क्या तुम्हें पता है, सुन्यों की कॉमिक बुक भी थोकी वज़ा से भीग गए थी? तब तो ये जरूर उसी का काम होगा बापरे, कितने डराफनी बात है क्या ये वही है जो मैं सोच रहा हूँ? फो, क्या बात है, इस दुकान में एक भी कस्टमर नहीं आ रहा ये दुकान समालने की कोई जरूरत नहीं पर जियान को फिक्र हो रही थी, इसलिए मुझे रुकना चाहिए मुझे अकीम है कि इस वक्त दोरीमोन नोबिता के लिए भी थोड़ा सा बजाते रोखो दोरीमोन उससे रहने दो, वैसे भी वो अच्छे खाने की तारीफ नहीं करता उसे केक देने की कोई जरूरत नहीं है उसकी यल्मत, शायब वो भूल गया है कि वो सिर्फ एक रोबोट है अरे यार, मुझे भी केक खाना है मुझे से फिर सिस्तमाल करना होगा जब दोरीमोन भार गया हुआ था तब ये फिचर डिपार्टमेंट शोर से डिलिवर किया गया था मैंने इसे चुके सिस्तमाल किया और बहुत मज़ा आया ये कहीं भी जा सकता है और इतना ही नहीं इसके आख और मुझे मेरी तरह काम करते हैं और अब परक जपकते ही मैं शिजुका की घर पहुंच जाऊंगा अब ज़रा शिजुका का कमरा तो देखे वो रही केक तो काफी टेस्ची लग रहा है वाँ अच्छा एक बात बताओ तो क्या तुमें ये लगता है कि ये डोरेमोन का गयजट होगा तुमने उसे कोई गयजट दिया पर जब मैं बाहर गया था तब मेरी गयर हाज़री में फ्यूचर डेपार्टमेंट स्टोर से कोई नया गयजट आया होगा जब नोबिता आएगा तब उसी से पूछ लेंगे ठीक है शिजुका पर वो काफे लेट हो गया है ना समझ नहीं आता नोबिता न जाने कहा बस गया होगा अरे केक तो आज तो केक खाने का मज़ा आ गया अरे बाब आज तो पिलकुल नोबिता की है मुझे पूरा यखिन है कि ये इसका मतलब ये हुआ कि मैं अभी जाता चेक करता हूँ अरे बड़ी अजीब बात है उसे वो मुआ रांग का सेट कहां से मिल गया आइडिया अब मैं जाकर सभी को चिड़ाता हूँ रेडी तीसरा बेश सब तयार है हाँ रेडी हे तुम जला ध्यान से हाँ अरे हे बेवकूफ तुम्हें एक बॉल भी नहीं पकड़ पाए अभी से हाल मान गए लाओ अभे शॉर्ट स्टॉप पकड़ लेना ठीक है हाँ सॉर्ट तुम सब लोग तो किसी काम के नहीं हो हाँ हाँ देखो ये फ्यूचर डेपार्टमेंट स्टोर का एक डिलिवरी नोट है ये नोट तभी आया होगा जब मैं घर से बाहर गया हुआ था ग्याजट को मेरी पर्मिशन के बगएर इस्तमाल करने के लिए मैं उसे कभी भी माफ नहीं कर सकता अरे नहीं हब मैं क्या करूंगा हे नोबिता दुकान समालने का शुक्रिया आप तुम लग जा सकते हो वो वो तुम जानते हो ये क्या है नहीं नहीं ये तुम कुछ भी नहीं है ओके फिर मिलेंगे आखिर नोबिता को हुआ क्या उसे छोड़ भी दो जियान जाने भी दो तुम्हे उस मुह और आंख से आखिर मेंना देना क्या है क्या ये पूछने की जरूरत है नगर आ गया नोबिता तुम अभी यहां आकर बैच जाओ ठीक है पर बात क्या है सवाल मत पूछो ये बताओ क्या तुम मुझसे अपनी नजरे मिला सकते हो जब मैं तुम्हें देखता हूँ तुम्हारा चहरा बड़ा जीब सा नजर आता है मैं चहरे की बात नहीं कर रहा अब चलो मुझे आलवेज आईजन माउथ लोटा दो आलवेज आईजन माउथ वो क्या है मुझे इस बारे वे कुछ नहीं पता मेरे पास सबूत है समझे जोडी मौन वो जोड़ा की कहा है नोबिटा ने मुझे दुबारा चकमा दे दिया तुम्हारे साथ यही होना चाहिए था हम इसे कहते हैं दपपर अठैक यह बहुत दीग है बहुत दीगा हची! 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 ए सुनियो, क्या तुम बाकी अटाइक्स करने के लिए तैयार हो? हा, तुम तैयार हो जाओ. अब पेपर के बाद होता है चिली पेपर अटाइक. उसके बाद हॉस् रैडिक्ष अटाइक. देहौर्ट मस्करड अटाइक. फिर अनियन अटेक और लमन अटेक और आखिर में सबसे खतरनाग अटेक एक बड़े चमत से पिकल्ट लम अटेक मेरी बताद करो मैं चाहता तो हूँ पर मैं कुछ नहीं कर सकता ओ चलो भी प्लीज असा मत को जी आनर सुनियो से ओलवेज आईजन माउट ले लो वरनो मेरी आलत खराब कर देगी ओलवेज आईजन माउट वो क्या है मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता मुझे माप कर दो उनसे औगाजित ले लो प्लीज कुछ करो अच्छी अच्छी अच्छी